दोस्तों, आजकल हमें UCC यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड सुनने को बहुत ज़्यादा मिल रहा है, तो आज हम इसी बात पर चर्चा करेंगे। यूनिफॉर्म सिविल कोड को हिंदी में समान नागरिक संहिता कहा जाता है। UCC को समझने से पहले हम कानून को समझते हैं। कानून नियमों का एक ऐसा समूह है जो किसी विशेष क्षेत्र में लागू किया जाता है। इसका प्राथमिक उद्देश्य लोगों को न्याय प्रदान करना होता है। कानूनों को हम दो भागों में बांट सकते हैं, पहला आपराधिक कानून, दूसरा सिविल कानून। पहले हम आपराधिक कानूनों की बात करते हैं। आपराधिक कानून में समाज के खिलाफ होने वाले अपराधों से निपटने की कोशिश की जाती है। इसमें हत्या, रेप, आगजनी, डकैती जैसे अपराधों को कवर किया जाता है। भारत में आपराधिक कानून सभी जाति, धर्म, संप्रदाय में एक जैसा लागू होता है। अब हम बात करते हैं सिविल कानूनों की। इस कानून में दो या दो से अधिक संगठन या व्यक्तियों के बीच होने वाले विवादों को सुलझाया जाता है। इस कानून के अंतर्गत संपत्ति, तलाक, धन, आवास, बच्चों को गोद लेना, लोगों के विवाह जैसे संबंधित कानूनों को लाया जाता है। भारत में आपराधिक कानून तो एक जैसे हैं, लेकिन सिविल कानून एक जैसे नहीं हैं, क्योंकि भारत में अलग अलग जाति, धर्म, संप्रदाय के लोग रहते हैं, जिनके अपने अलग अलग रीति रिवाज होते हैं, जिससे लोगों के रहन सहन में एक जैसी समानता नहीं देखी जाती। भारत में सिविल कानून को धर्म के आधार पर बांटा गया है। आज की बात की जाए तो भारत में समान नागरिक संहिता लागू करने को लेकर चर्चा तेज हो गई है। समान नागरिक संहिता यानी एक देश एक कानून। समान नागरिक संहिता के तहत देश में रहने वाले सभी धर्मों के लोगों के लिए एक जैसा कानून होगा। इसके अंतर्गत विवाह, तलाक, बच्चा गोद लेना, संपत्ति के बंटवारे जैसे विषय शामिल होंगे। फिलहाल भारत में ऐसा नहीं है। भारत में समान नागरिक संहिता लागू नहीं है। यहाँ कई निजी कानून धर्म के आधार पर तय हैं। भारत में हिंदू, सिख, जैन और बौद्ध धर्म के लोगों के लिए व्यक्तिगत एक कानून है। वहीं मुसलमानों और ईसाइयों के लिए उनके अपने कानून हैं। इस्लाम धर्म के लोग शरिया कानून मानते हैं, जबकि अन्य धर्म के लोग भारतीय संसद द्वारा तय कानून को सर्वोपरि मानते हैं। समान नागरिक संहिता को मानने वाले कई देश हैं। इनमें America, Ireland, Pakistan, Bangladesh, Malaysia, तुर्की, इंडोनेशिया, सूडान, मिस्र जैसे कई देश शामिल हैं जो समान नागरिक संहिता को मानते हैं। इन देशों में सभी धर्मों के लोगों के लिए एक समान कानून है। इन जगहों पर किसी विशेष धर्म या संप्रदाय के लिए अपना अलग कानून नहीं है। हिंदू कोड बिल 1956 में हिंदू समाज के लिए संसद में हिंदू कोड बिल पास किया गया। हिंदू कोड बिल पास होने से महिलाओं को अधिक अधिकार मिलने लगे।
जिसमें उन्हें पिता की संपत्ति में उत्तराधिकारी होना भी शामिल था। यह बिल हिंदू के साथ साथ बौद्ध, जैन, सिख समुदाय के लिए भी लागू हुआ। मुस्लिम समुदाय में विवाह, तलाक, उत्तराधिकारी के लिए मुस्लिम पर्सनल लॉ शरीयत एप्लीकेशन एक्ट 1937 का अब तक पालन किया जा रहा है। बात करें उत्तराखंड की तो उत्तराखंड में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने के लिए तैयारी ज़ोरों शोरों से चल रही है। उत्तराखंड में समान नागरिक संहिता लागू करने के लिए मुख्यमंत्री श्री Pushkar Singh Dhami जी ने एक समिति का गठन किया है। यह समिति अब तक ढाई लाख लोगों से सुझाव ले चुकी है। मुख्यमंत्री श्री Pushkar Singh Dhami जी ने कहा कि समान नागरिक संहिता के लिए जस्टिस रंजन प्रकाश देसाई जी की अध्यक्षता में कमेटी ने ड्राफ्ट लगभग तैयार कर लिया है। और 30 जून तक ड्राफ्ट सरकार को उपलब्ध करा दिया जाएगा। सरकार को ड्राफ्ट मिलते ही उसे लागू करने की दिशा में कार्य किया जाएगा। यह कानून लागू होते ही उत्तराखंड देश का पहला राज्य बन जाएगा जहां यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होगा। तो अंत में मैं इतना ही कहना चाहूँगा, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। Thank you.